हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ का Hindi का चैप्टर नंबर थ्री khilonewala। तो इसके क्वेश्चन आंसर ऑलरेडी हमने कर लिए थे, अब हम इसकी कर रहे हैं व्याकरण का पार्ट कि व्याकरण में क्या क्या है। सबसे पहले इसमें है वर्ण विच्छेद, यानी कि जो शब्द है उसके हर एक वर्ण को, मात्रा को आपको अलग अलग करना है, जो हमने ऑलरेडी पहले भी बहुत बार किया है। सो यहाँ पर भी हमें वही करना है, जैसे खिलौने हैं, सो ख, उसके बाद ई की मात्रा है और छोटी की है तो ई, फिर ल, ल पे ये जो है हर एक व्यंजन पे ये जो है हलंत लगता है, जो इस तरह से नीचे लगाया जाता है। ये ये हलंत हर एक व्यंजन पे लगता है अगर उसके साथ आपका स्वर नहीं जुड़ा है, क्योंकि व्यंजन जो है स्वर के बिना वो आधा होता है और जब स्वर लगता है तो वो कंप्लीट हो जाता है। अब ओ, न और ए, खिलौने। गुड़िया है, गु, ओ की मात्रा, ड़, ई की मात्रा, या और आ की मात्रा। बिल्ली, ब, उसके बाद आएगी आपकी ई की मात्रा। देखो आगे है तो छोटी और पीछे है तो बड़ी ई। अब आगे वाला जो अगर आप ल देख रहे हैं तो वो ऑलरेडी आधा है, तो इसलिए इसके साथ जो है कोई भी मात्रा या अ हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पर ये इस तरह से लिखा होता तो हम इसको लिखते ल प्लस अ, लेकिन पहले ही वो इस तरह से लिखा हुआ है, पहले ही आधा है, यानी कि उसके साथ पहले ही अ, जो स्वर है वो नहीं लगा है। उसके बाद ल और ई की मात्रा, सॉरी बड़ी ई की मात्रा लिखेंगे। अब यहाँ पर हमें जो है अनुस्वार यानी कि ये बिंदी और चंद्र बिंदु जो है यहाँ लगाना है। अनुस्वार और अनुनासिक भी हमें इसे बोलते हैं या फिर चंद्र बिंदु। जैसे कि हंसना, खरीदूंगा, माँ, जंगल में ऑलरेडी लगाया, गेंद, पिंजरा, रामचंद्र, सुंदर, मैं और घूमूंगा। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। मीन्स जो भी संज्ञा की जगह पर यूज़ होगा। जैसे आपका नाम होता है तो बार बार आपका नाम लेने की बजाय आप बोल देते हैं, या फिर अपने फ्रेंड का कि तुम क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, इस तरह से। तो जो आप, तू, तुम, वह, मैं, यहाँ, कौन, ये जो शब्द होते हैं ये होते हैं आपके सर्वनाम। तो अब यहाँ पर जो दिया हुआ है हमें वो सर्वनाम ढूंढने हैं। यहीं रहूँगा कौशल्या मैं। अब यहाँ पर सर्वनाम क्या है, मैं। तुमको, यहाँ क्या हो जाएगा, तुमको। तुम कह दोगी वन जाने को। अब क्या हो गया, नाम की जगह क्या यूज़ कर रहे हैं, तुम। कौन प्यार से बिठा गोद में। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, कौन। देखो कोई भी पर्सन के लिए अगर वो चीज़ यूज़ हो रही है या किसी जगह के लिए, किसी चीज़ के लिए। अब देखो आपका जो है संज्ञा क्या होती है, किसी भी चीज़ का नाम, तो किसी भी नाम की जगह पर अगर ये यूज़ हो रहा है तो वो आपका क्या हो जाएगा, सर्वनाम।
अब यहाँ पर हमें क्रिया शब्द पहचानने, अब क्रिया शब्द क्या होते हैं जो जिससे आपको काम करने का पता चले। कोई भी काम हो सकता है, आपकी मीन्स बॉडी की कोई भी एक्टिविटी हो रही है तो मतलब वो काम कर रहे हैं। आप उंगली को ऊपर नीचे कर रहे हैं, हाथ को ऊपर नीचे कर रहे हैं, या फिर लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, चल रहे हैं, तो वो सब क्या है, आपकी एक्टिविटीज़ हैं, क्रिया हैं। मैं वन में घूमूंगा, सर, आ, सरला खेल रही है, रेल चलती है, माँ खाना बना रही है और मैं कल परीक्षा दूंगा यानी कि लिखूंगा। तो ये सब आपके क्या हो गए, क्रिया शब्द। अब आगे है निम्नलिखित शब्दों में वाला और वाली जोड़कर, ठीक है, वाला अथवा वाली, या तो वाला जोड़ो जैसे साड़ी प्लस वाला, साड़ी वाला, बर्तन प्लस वाला। अब देखो आप वाला और वाली कुछ भी जोड़ सकते हो। अगर मैं बर्तन प्लस वाली कर रही हूँ तो बर्तन वाली हो जाएगा वो, बर्तन वाली। और अगर मैं वाला जोड़ रही हूँ यहाँ पर तो ये ऊपर से ई की मात्रा हट जाएगी, क्या बन जाएगा, बर्तन वाला। अब फेरी यहाँ पर हम वाली लगा देते हैं तो क्या बन जाएगा, फेरी वाली। ज़रूरी नहीं कि आपको वाला ही लगाना है या फिर वाली ही लगाना है, जो आपका मन करे वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। मूंगफली वाला, तो ये क्या बनेगा आपका, मूंगफली वाला, मूंगफली वाला। आप कुछ भी यहाँ पर लगा सकते हैं वाला और वाली में से। उसके बाद है नीचे दिए गए शब्दों में से संज्ञा और विशेषण शब्द। अब संज्ञा जो है नाम वाले शब्द होते हैं तो आपके संज्ञा शब्द हो जाएंगे कौशल्या, रामचंद्र, भैया, खिलौने। तो ये सब क्या हो गए आपके संज्ञा शब्द। अब जो है हमें विशेषण पता करना। विशेषण क्या होते हैं, जिनसे किसी भी चीज़ के अच्छे बुरे नए पुराने खराब ठीक इन सब का पता चले वो। जैसे सुंदर खिलौने, चार लोग, हरा तोता, छोटा बच्चा, नए गेंद। तो यहाँ पर एक जो गेंद है वो आपका किस में आ जाएगा, सॉरी गेंद आपका आएगा संज्ञा में। तो यहाँ हम लिख भी देते हैं कौशल्या, कौशल्या, गेंद, रामचंद्र, भैया और खिलौने। तो ये हो गए आपके संज्ञा शब्द। और विशेषण में क्या क्या है, नए, छोटा, हरा, चार और सुंदर। उसके बाद नीचे जो है पाठ आधारित प्रश्न है, क्वेश्चन है आपके। कविता में बालक खिलौने वाले से तलवार और तीर कमान खरीदना चाहता है। सोच कर लिखिए कि बालक ने माँ से अपने किस बात जो है किस प्रकार से कही होगी और उसकी माँ ने उसका क्या जवाब दिया होगा। अब कविता में जो है वो खेलना चाहता है या फिर लेना चाहता है, तो बालक जो अपनी माँ को कैसे इस चीज़ के लिए मना रहा होगा। तो जैसे ही उसने बताया था तो उन्हें क्या बोला था कि माँ मैं जो है खिलौने वाला आया है, उसके पास ये ये खिलौने हैं और मुझे जो है ये जो है खिलौना लेना है और मैं जो है तलवार और तीर कमान लूँगा। अब उसकी माँ ने पूछा होगा कि तुम ये सब क्यों लोगे, ठीक है, ये नॉर्मल सा मीन्स एक इमेजिनेशन हो सकता है, आपका आंसर अलग भी हो सकता है इससे।
तो उन्होंने पूछा होगा कि तुम जो है तीर कमान क्यों लेना चाहता? तो उन्होंने बोला कि तीर कमान लेकर मैं जो है भगवान रामचंद्र की तरह बनूँगा और तुम्हें कौशल्या बनाऊँगा। कौशल्या का मीन्स जैसे रामचंद्र अपनी माँ की जो है हर एक बात मानते थे, उनकी इज्जत करते थे और उनकी रिस्पेक्ट करते थे, तो उसी तरह से मैं भी आपकी हर बात मानूँगा। अगर आप मुझे वन में जाने के लिए बोलती हैं मैं उधर भी चला जाऊँगा, लेकिन वापस जो है लौट कर मैं हमेशा आपके पास ही आऊँगा। आगे है, आप अपने आसपास रहने वाले उन गरीब बच्चों की किस प्रकार मदद करेंगे जिनके पास खेलने के लिए खिलौने नहीं है। कक्षा के विद्यार्थियों से इस संबंध में बातचीत कीजिए और उनके विचार भी लिखिए। तो अब देखो इसमें आप क्या कर सकते हो, आपके जो खिलौने पुराने हो गए हैं या फिर आप हो सकते हैं कि आप अगर क्लास में हम करते हैं तो कुछ बच्चे जो हैं अपने खिलौने लेकर आ सकते हैं, कुछ बच्चे जो हैं पैसे लेकर आ सकते हैं, तो उनसे आप अलग खिलौने अपने ले सकते हैं और उन बच्चों को दे सकते हैं। या फिर जो खिलौने आप यूज़ नहीं करते हैं वो खिलौने भी आप सब एक साथ इकट्ठे करके उन्हें दे सकते हैं। तो जो भी आपके विचार हैं वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। उसके बाद आता है ज्ञान आधारित विलोम शब्द लिखना है। छोटी का क्या होगा, बड़ी, खरीदूंगा, बेचूंगा, नए, पुराना या पुराने, हंसते, रोते, लूंगा, दूंगा, असुर, भगवान। असुर का मीन्स राक्षस, राक्षस का अपोजिट क्या हो जाएगा, भगवान। अब यहाँ पर जो है खेल वाले शब्द, खिलौनों के शब्द नाम छिपे हैं यहाँ पर जो हमें ढूंढने हैं। जैसे ये हो गया गुड़िया, तोता, सीटी, घर जैसे घर घर खेलते हैं, भालू और भोपू, बल्ला, गेंद। देखो यहाँ पर दो बनेंगे, रेलगाड़ी और गाड़ी। गाड़ी अलग था और रेलगाड़ी अलग था। उसके बाद और क्या हो सकता है यहाँ पर, one two three four five six seven eight nine ten, तो दस नाम छिपे थे, दस हमें जो ऑलरेडी पता चल गए हैं। सो ये हो जाएगा। इस तरह से आप इनको कर सकते हैं। अगर कोई और नाम भी मिलता है तो आपको वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद है बच्चों की, बड़ों की सलाह हमारे लिए कितनी उपयोगी होती है और क्या हमेशा हमेशा बड़ों की सलाह माननी, मान लेनी चाहिए आपको? अगर हाँ तो क्यों, और अपने शब्दों में लिखिए। देखो बड़ों की सलाह क्यों ज़रूरी होती है। अब देखो वो जो है आपसे एज में बड़े होते हैं, आपसे उम्र में बड़े होते हैं, बड़े होते हैं। अब अगर वो आपसे उम्र में बड़े हैं तो इसका मतलब उनका अनुभव, उनका एक्सपीरियंस भी आपसे ज़्यादा है, अनुभव आपसे ज़्यादा है।
तो आप जो काम अब कर रहे हैं तो वो काम उन्होंने क्या पता पहले ही किया हो या उन्होंने किसी का देखा हो, यानी कि वो उस फ़ेज़ से, उस जगह से या उस टाइम से निकल चुके हैं जिस टाइम पर आप अभी हैं। तो जब वो उस चीज़ से निकल चुके हैं, उन्हें पता है कि वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप कैसे कर सकते हैं या उसको आप किस तरह से हैंडल कर सकते हैं। तो इसलिए जो है हमें हमेशा बड़ों की सलाह लेनी चाहिए। हाँ, और क्यों लेनी चाहिए इसका बता दिया, क्योंकि वो उम्र में हमसे बड़े हैं तो इसका मतलब उनका अनुभव भी हमसे ज़्यादा है, तो उन्हें पता है कि किस सिचुएशन को किस तरह से हैंडल किया जाना चाहिए, उस पर जो है किस तरह से बातें करनी या फिर उसको जो है सिचुएशन को आप किस तरह से प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। अब इसका एक एग्जांपल आप ले सकते हो कि जैसे टीचर है, आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता, आप टीचर के पास जाते हो। क्यों? क्योंकि टीचर ने वो आपसे पहले पढ़ा है, उन्हें पता है, वो पूरा वो पढ़कर आए हैं, उसके बाद उन्हें सब आंसर्स पता है आपकी जो भी बुक में है, उन्हें पता है कि इसे कैसे सोल्व करना है वो प्रॉब्लम को, जो भी आपकी हो, Hindi, इंग्लिश, मैथ्स, सीवीएस, कोई भी प्रॉब्लम है तो उन्हें पता है कि उसे कैसे सोल्व करना है। तो आप किसके पास जाते हैं? टीचर के पास। सेम इसी तरह से आपके जो बड़े होते हैं वो भी हर सिचुएशन से निकल के आए हैं, तो उन्हें पता होता है कि सिचुएशन को कैसे सोल्व करना है, इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करना है, तो इसलिए उनकी सलाह लेनी चाहिए। उसके बाद आता है रचनात्मक लेखन। अब नीचे जो है आपको आधा पैराग्राफ दे दिया है, बीच बीच में एक जगह छोड़ दी है तो आपको बताना है। यहाँ पर आपको उचित शब्द और वाक्य कुछ भी हो सकता है, इसे पूरा करना है, शब्द भी और वाक्य भी। मेरा सबसे प्रिय खिलौना, अब जो भी आपका सबसे प्रिय खिलौना है उसका नाम लिख सकते हो, खिलौना गुड़िया है या भालू है या गाड़ी है, कुछ भी, ठीक है। इसे मेरे भाई ने, मम्मी ने, पापा ने मेरे जन्मदिन पर दिया था, ठीक है। कुछ भी हो सकता है, वो ज़रूरी नहीं कि जो मैं लिख रही हूँ वही रहे। यह बैटरी से चलता है, बस हाथ में रिमोट से बटन दबाकर चला सकते हैं। यह गाना भी गाता है या गाती है। इसके साथ खेलना मुझे अच्छा लगता है लगता है। मैंने अपने सभी दोस्तों को यह दिखाया है दिखाया है। जब कभी घर पर मैं अकेला होता हूँ या होती हूँ, अकेला होता हूँ, तो यह सदैव मेरे बिस्तर के पास रहता है। मुझे यह अपने सब खिलौनों में से, मुझे यह अपने सब खिलौनों में से अधिक प्रिय है, यानी कि ये जो है मुझे बाकी सब में से सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। सो, ये था आपका चैप्टर khilonewala, उसके व्याकरण का पोर्शन भी हो गया है, क्वेश्चन आंसर हमने ऑलरेडी कर लिया था। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। And that's all for today, and please like share and subscribe. Thank you.